हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप? आपका स्वागत है आपके अपने favourite gaming YouTube channel Game Definition में। और देखिए, ये है मेरा घर, यानी कि अपुन का घर। और देखो, वो रहा अपनी Scary Teacher का घर, बोले तो एकदम भूत बंगला, जिसको आज हम तहस नहस करने वाले हैं। तो हो जाओ तैयार।
आज तो मैं स्नूकर खेलूँगी और कोई भी मुझे इस गेम में हरा नहीं सकता। चली जा अंदर। हाँ, अब इस पीली गेंद की बारी। न न न न न न न। आ, ये भी गई। ये छड़ी तो कमाल की है। कल इसे स्कूल में ले जाऊँगी और बच्चों को पेलूँगी।
सुना आपने फ्रेंड्स, Miss T हमारे बारे में कैसी बातें कर रही थी कि वो हमें स्कूल में एक छड़ी से पीटेगी, मगर हम ऐसा होने नहीं देंगे। अरे ये क्या पड़ा है? ये तो एक टोकरी है। मुझे तो लगता है कि इसमें बहुत सारी टॉफी और चॉकलेट होंगी। और ये कैसी चाबी है, हम इसे भी ले लेते हैं। और देखो, दरवाजे पर तो लाल रंग का ताला है और ये हमने खोल दिया इसको चाबी से। अरे Miss T, कहाँ हो? देखो, मैं तुम्हारे लिए बहुत सारी चॉकलेट और टॉफी लाया हूँ। दोस्तों, वो यहाँ तो है ही नहीं, तो हम ऊपर जाते हैं। ये खड़ी Miss T. आ, Miss T मुझे छोड़ दो, देखो मैं तुम्हारे लिए चॉकलेट लाया हूँ। दोस्तों, ऐसे बात नहीं बनेगी, मैं म्यूजिक रूम में छुप जाता हूँ। हाँ, मुझे लगता है Miss T अब यहाँ से चली गई होगी, जरा जाकर देखता हूँ। देखो, वो तो सीढ़ियों से नीचे चली गई, अब तो हम बच गए। अरे यहाँ पर तो इतने सारे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इन्हें बजाकर तो हम Miss T के कान में दर्द कर देंगे। मगर ये क्या पड़ा है? ये तो कुछ बांसुरी जैसा है और दिखने में भी बहुत ही सुंदर है। मैं इसे उठाकर देखता हूँ। फ्रेंड्स, ये तो एक बीन है, इसे बजाने से सांप डांस करने लगते हैं और मैं जब इसे बजाता हूँ ना तो हमारे मोहल्ले के सभी लोग भागने लगते हैं। अरे बाबा, खुशी से नहीं बल्कि मुझे पकड़कर पीटने के लिए, क्योंकि जब मैं बीन बजाता हूँ तो सबके कान में दर्द होने लग जाता है। और हम तो इसी बगीचे के रास्ते से अपने घर चले जाते हैं और जाकर मोहल्ले के सभी लोगों को बीन का गाना सुनाते हैं।
पिस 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 पिस।
ये झाड़ियों में से कैसी आवाज आई? ओहो, यहाँ पर तो एक बहुत ही डरावना सांप है। अरे भाई आजा, मेरी टोकरी में बैठ जा।
पिस पिस, पहले तुम गाना सुनाओ तब मैं इस टोकरी में जाऊँगा।
अच्छा यार, ले मैं तुझे गाना सुनाता हूँ। लो दोस्तों, अब तो इस टोकरी में इतना सुंदर सांप आ गया है, तो क्यों ना हम ये Miss T को जाकर गिफ्ट में दे दे। तो कैसा लगा आपको ये आइडिया, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ। लेकिन मेरी मम्मी कहती है अगर मिट्टी में खेल कर आओ तो उसके बाद नहाना चाहिए, और ये सांप तो हमेशा मिट्टी में ही रहता है, तो हम इसे बाथरूम में ले जाकर अच्छे से नहला देते हैं। लो आजा सांप भाई, अब तेरे नहाने की बारी। मैं इसे सबसे पहले सैनिटाइजर से साफ कर देता हूँ।
पिस पिस, ओई माँ, ये सैनिटाइजर मेरी आँख में किसने डाल दिया रे बाबा, कुछ दिख नहीं रहा।
देखा आपने, ये तो एकदम नहा धोकर लल्लन टाप हो गया है, बिल्कुल चकाचक लग रहा है। अब ये बिल्कुल तैयार है मिस्टी से मिलने के लिए। चल भाई, तुझे मिस्टी से मिलाकर लाता हूँ, वो तो तुझे देखकर खुशी से पागल हो जाएगी। वो देख, वो रही Scary Teacher.
इसे देखकर तो मुझे ही डर लगने लग गया, भागो।
अरे भाई, डरने की बात नहीं, चल जब तक मिस्टी आती है तू इस कमरे में बैठकर आराम कर। ये कैसी अजीब सी छड़ी है, चलो इसे उठाकर यहाँ से फेंक देते हैं। ले भाई, अब तू यहाँ पर आराम से बैठ और टेंशन मत ले, मिस्टी अभी आएगी और तुझे देखकर खुश हो जाएगी।
ये लगा शॉट। ओ तेरी की, ये छड़ी कहाँ गई? ओ, ये हमें काटे उससे पहले इसी को ही काट डालो। भागो भागो, फु, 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 फु।
अरे एक बार तो डंक मारने दो।
ना बाबा ना।
वाह दोस्तों, ये अनोखा प्रैंक करके तो मजा ही आ गया।
कितनी सुनहरी शाम है, मगर ये कच-कच की आवाज कहाँ से आ रही है? ओए फ्रांसिस के बच्चे, मेरा नींबू पानी कहाँ है? मिस्टी, पहले ये एलोवेरा तो काट दूं, इतनी मोटी है कटती ही नहीं। तुम क्या ये फालतू के काम कर रहे हो? जल्दी से रसोड़े में जाकर खाना बनाओ।
और लो, अब हम एक बार फिर से आ गए हैं मिस्टी को तंग करने के लिए, क्योंकि हमारा पिछले वाला प्रैंक तो एकदम धमाकेदार था। अरे ये क्या, गेट पर तो ताला है। मिस्टी हमेशा ही अपने गेट को बंद करके रखती है, मगर हमारे पास तो घर में जाने का एक और भी रास्ता है। ये टेबल पर तो एक चाबी है, इसे भी साथ में रख लेते हैं। और अब हम जल्दी से सीढ़ियों से ऊपर चढ़ जाते हैं। लो भाई, हम लोग तो मिस्टी के घर के अंदर भी आ गए। ये मेज के पीछे क्या पड़ा है? ओहो, ये तो एक एक्सटेंशन प्लग है। दोस्तों, वैसे भी मेरे मोबाइल चार्जर की तार थोड़ी छोटी थी, तो हमने इसे तो अपने साथ रख लिया। ये तो हमारे बहुत काम आएगा। पता नहीं मिस्टी अब कहाँ पर छुपी बैठी होगी, तो मैं जल्दी से किचन में ही चला जाता हूँ। अरे मिस्टी कहाँ हो, नजर ही नहीं आ रही। दोस्तों ये क्या, मेज पर तो नींबू पड़े हैं। वाह भाई वाह, आज तो मैं नींबू का जूस पीऊंगा। तो मैं जल्दी से इसको मिक्सी में डाल देता हूँ। लो भाई, हमारा नींबू का जूस तो एक मिनट में तैयार भी हो गया। आज तो मजा ही आ जाएगा। और ये क्या, यहाँ तो एक ब्रेड टोस्टर भी है, तो मैं इसे भी अपने साथ रख लेता हूँ। अरे ये क्या, मिस्टी हमारे पीछे पड़ गई, तो मैं यहाँ से बाहर कूद जाता हूँ। फ्रेंड्स, मिस्टी तो किचन के अंदर है, मतलब कि अब हमें बाहर से ही जाना होगा, कहीं मिस्टी हमें पकड़ ना ले। और ये कैसा अनोखा सा पौधा है, मुझे तो लगता है कि ये एलोवेरा का पौधा है। वाह भाई, मिस्टी को तो अब पौधे भी उगाने आ गए। चलो मिस्टी ने कुछ तो सीखा। और ये क्या, यहाँ तो एक पावर प्लग है, तो मैं जल्दी से इसमें अपने एक्सटेंशन प्लग को लगा देता हूँ। और यहाँ पर ब्रेड टोस्टर भी रख देती है, क्या पता मिस्टी को कब खाने की भूख लग जाए।
ओ शिट, ये तो पानी में गिर गया फ्रेंड्स, और अब तो यहाँ पर करंट भी फैल गया। अब तो मुझे यहाँ से बचकर भागना ही होगा। तो मैं जल्दी से घर के अंदर जाता हूँ और मिस्टी को सब कुछ बता देता हूँ कि बाहर पानी में करंट फैला हुआ है और यहाँ से थोड़ा बचकर ही रहना। मुझे लगता है मिस्टी ऊपर है, तो मैं जल्दी से ऊपर जाता हूँ। अरे मिस्टी, कहाँ पर हो? तुम्हारे लिए इतनी जरूरी खबर लेकर आया हूँ और तुम पता नहीं कहाँ छुप कर बैठ गई हो। दोस्तों, मिस्टी पता नहीं कहाँ है। अरे मिस्टी, अरे ये क्या पड़ा है? एक एलोवेरा जेल का डिब्बा। चलो मैं नींबू का जूस इसी में ही डाल देता हूँ। अब मिस्टी को एलोवेरा के साथ साथ नींबू का भी मजा आ जाएगा। इसे लगाकर तो मिस्टी एकदम हेल्दी हो जाएगी। वाह भाई वाह, और हमारा काम तो यहाँ पर हो गया। तो अब हम यहाँ से रफू चक्कर हो जाते हैं।
ये पानी कहाँ गया? लगता है टंकी खाली हो गई। भरा तो था जानू। इस घर के सारे काम मुझे ही करने पड़ते हैं। हैं? फ्रांसिस, मेरे को कुछ ठंडा ठंडा लगाओ। हाँ, ये एलोवेरा जेल लगाता हूँ। हाँ, मेरी जान निकाल दी।
आ, मेरा दांत तोड़ दिया।
तो फ्रेंड्स, आपको आज वाले ये दो अनोखे नए प्रैंक्स देखकर मजा आया होगा ना? तो जल्दी से वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, ताकि मुझे भी तो मजा आ जाए और मुझे भी तो पता चले कि आप लोग Scary Teacher को कितना प्यार करते हो। और क्या हमें अगली वीडियो में ग्रैनी के घर जाना चाहिए? आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ। अगर आप कहोगे तो हम ग्रैनी के घर जरूर जाएंगे। तो ओके फ्रेंड्स, अब हम जाते हैं आपसे कल दोबारा मिलने के लिए। जय हिंद, जय भारत, लव यू सभी को।